पीम गती शक्ती मास्टर प्लान के तीन साल पूरे हो गए हैं और इन तीन साल की अवधी के दुरान इस मास्टर प्लान ने बहुत सारी अचीवमेंट हासिल की हैं तो आज इस वीडियो में हम इसी योजना को समझने की कोशिश करेंगे योजना के तमाम important points क्या थे उन पर भी बात करेंगे और ये भी देखेंगे कि भारत में पर योजना या आप infrastructure की बात करें तो उसको develop करने में क्या challenges आते हैं और फिर भारत में अवसन रशना को develop करने के लिए सरकार की ओर से और क्या-क्या योजनाएं शुरू की गई हैं तो इन तमाम बिंदों पर यहाँ पर हम discussion करने वाले हैं चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं सबसे पहले एक बार वीडियो की रूपरेखा को समझ लिया जाए और वीडियो में सबसे पहले यहाँ पर एक बार हम खबर पे बात करेंगे खबर के बाद PM गतिशक्ती Master Plan में क्या कुछ important बाते निकल करके आती हैं उनको देखेंगे फिर भारत में infrastructure के लिए सरकार की और से अन्य कौन-कौन सी परियोजनाएं शुरू की गई है इसके अलावा बुनियादे ढाचे के विकास में क्या-क्या challenges देखने को मिलते हैं उन challenges पर भी बात करेंगे अंत में एक सवाल भी आपके लिए होगा सवाल आपका प्रेडिम्स का है और आप comment box में सवाल का जवाब दे सकते हैं इसके अलावा जो पूरा topic है GS paper 3 से जुड़ा हुआ है और आप इसे infrastructure के segment से जोड़ करके देख सकते हैं मेंस के लिहाज से खास्तोर पर ये topic बहुत important है जब आप infrastructure की बात करते हैं तो सरकार infrastructure पर बहुत जोड़ दी रही है और इसी वज़े से infrastructure पर सवाल आने की संभावना भी हर बार बनी रहती है तो इस topic को आपको ध्यान से सुनना है लेकिन उससे पहले आपके लिएक सूशना ये है कि अगर आप UPSC exam के त्यारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपकी foundation और ज़्यादा मजबूत हो सके तो उतके लिए दृष्टी संस्थान की ओर से तीन batches जो है वो शुरू किये जा रहे है foundation batch है जैसे करूल बाग का हिंदी माध्यम का foundation batch जो है वो 13 November से शुरू होने वाला है तो आप सेंटर पर विजिट कर सकते हैं इसके लावा अगर आप online जानकारी चाहते हैं तो online जानकारी के लिए नंबर पर संपर करें 87501-87501 तो ये सबसे पहले आपके लिए काम की बात हुई अब हम बढ़ते हैं आगे और एक बार खबर को थोड़ा सा समझ लिया जाए कि खबर है क्या तो खबर पर अगर आप बात करें खबर है कि PM गतिशक्ती राष्ट्री मास्टर प्लान की जो है तीन साल पूरे हो गए हैं इसी अवसर पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा कि PM गतिशक्ती मास्टर प्लान भारत के बुनियादी धाचे में करांतिकारी बदलाव ला रहा है इसकी वज़े से revolutionary development आपको देखने को मिल रहे हैं और अलग अलग छेत्रों में हमारा जो development है वो बढ़ता जा रहा है इसके अलावा प्रधान मंत्री ने कहा कि गतिशक्ती के कारण भारत जो है वो विक्सित भारत लक्ष के और ज़्यादा करीब जा रहा है तो 2047 सक हमारा ये target है कि जब भारत की आजादी के 100 साल पूरे होंगे तब हम एक developed country बन जाएंगे और उस target को प्राप करने में ये जो पूरा प्लान है PM गतिशक्ती राष्टी माश्टर प्लान ये प्लान बहुत important role play कर सकता है ऐसा प्रधान मंत्री मोधी ने कहा तो ये सबसे पहले यहाँ पर हमने खबर पे बात की खबर को देखा अब एक बार इस पूरे plan के बारे में कुछ important points discuss कर लिए जाएं तो हमने बात की कि इस पूरे plan के 3 साल पूरे हो गए है तो 3 साल पूरे होने का मतलब ये है कि इस plan को 13 October 2021 को launch किया गया था तो इसकी launch date कब थी? 13 October 2021 इसके अलाबा इसके उद्देश के अगर आप बात करें तो इसका उद्देश है कि विभीन छेत्रों के लिए multi-model connectivity को के बुन्यादी धाचे को मजबूत करना यानि overall sunshape में आप कहें तो इसका target यही है कि भारत में हमें जो infrastructure है चाहे आप उसमें railway की बात करें, चाहे आप उसमें सड़कों की बात करें, पुल की बात करें चाहे आप बात करें वहाँ पर बंदरगाहों की तो सभी चीजों को connect करना और फिर उनको develop करना ये जो पूरा लक्ष है वो इस पूरे plan के तहट decide किया गया है और कुछ लक्षों की बात करें आप तो इसमें पहला लक्ष है आर्थे क्विकास और sustainable development को बढ़ावा देना यानि कि economic development और sustainable development को बढ़ावा देना दूसरा target है भारत में logistic लागत को कम करना और vilamb को घटाना अब यहाँ पर मतलब क्या है logistic लागत को कम करने का मतलब यह है कि भारत में एक समान को दूसरे स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में जो लागत आती है उस लागत को कम करना यानि कि अगर आप इस pen का example लेते हैं तो अगर इस pen का निर्माण महराश्ट में होता है और इसको आपको दिल्ली लेकर के आना है तो उस pen की कीमत इस पूरे जो लेके आने का जो खर्चा है वो खर्चा आपका इस pen की कीमत में add हो जाएगा तो pen की कीमत आपकी बढ़ जाती है जिसकी वज़े से महंगाई बढ़ जाती है तो ऐसे में सरकार का target यह है इस पूरे plan के माद्धियम से कि हमें logistic लागत को कम करना है यानि कि spend को मुंबई से दिल्ली लाने की जो लागत है उस लागत को कम करना है अब ये लागत कम कैसे होगी ये लागत कम होगी अगर मालीजे आप वहाँ जो है सड़क परिवहन बहुत कम कर सकते हैं और जो cost है क्योंकि अगर आपका highway direct होगा कहीं भी आपको नहीं रुकना तो इसकी वज़े से आपका जो petrol है वो भी कम लगेगा दूसरे जो साधन है वो भी कम इस्तमाल होंगे तो आपकी जो logistic की लागत है वो लागत भी कम हो जाती है तो इससे देश में लाई भी कम होगी इसके अलावा नए अवसर पैदा करने पर भी यहां पर जोर दिया जाता है नई opportunities पर और अलग अलग परियोजनाओं के तीव्र क्रियानवन यानिके speedy implementation पर भी जोर यहां पर दिया जाता है इस पूरे master plan के अंतरगर इसके अलावा इस पूरे master plan में साथ चेत्रों पर खासतोर पर ध्यान के इंद्रित किया जाता है कौन-कौन से साथ चेत्र हैं तो सबसे पहला है इसमें railway पर ध्यान के इंद्रित किया जाता है यानि कि railway के development पर railway के electrification पर railway के modernization पर ध्यान के इंद्रित किया जाता है इसमें सडके बनाई जाती है बंदरगाह बन storage, cold chain develop करना ये तमाम चीज़े जो है यहाँ पर इस पूरी परियोजना में शामिल होती हैं तो हमने PM गती शक्ती master plan के बारे में बात की आप यहाँ पर भारत सरकार की और से और क्या-क्या परियोजना ये शुरू की गई हैं भारत में infrastructure को develop करने के लिए logistic की लागत को कम करने क लिए उसकी अगर आप बात करें तो एक जैसे आपकी परियोजना है भारत माला परियोजना इसको आपको याद रखना है क्योंकि यह आप means के exam में इस्तमाल कर सकते हैं तो एक परियोजना है आपकी भारत माला परियोजना ये परियोजना सड़क परिवहन और राजमार्क म परियोजना में तो भारत माला परियोजना में बेसिकली इसमें जो है पहले से जो बुनियादी धाचा आपका बना हुआ है पहले से जो इंफरस्ट्रक्चर बना हुआ है उसकी प्रभाव शीलता को बढ़ाने पर जोड दिया जाता है यानि कि उस पहले से बने हुए इंफरस लोर्स के माध्यम से किसी सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से ले जाये जा सके और लॉजिस्टिक की लागत कम हो सके तो यह हुआ आपका भारत माला परियुजना दूसरा है आपका राश्टिय आवसन रशना पाइपलाइन यानिके नाशनल परियोजना है आपकी सागर माला परियोजना के शुरुवात 2015 में हुई थी और जो भारत माला परियोजना है उसकी शुरुवात 2017 में हुई थी यह चीज़ आपको याद रखनी है सागर माला 2015 भारत माला 2017 अब सागर माला परियोजना का उद्देश है कि भारत में जो पहले के बंदरगां है जो भारत में पहले के हार्बर्स हैं उनको modernize किया जाए उनका mechanization किया जाए उनका computer करण किया जाए निके उनको computerize किया जाए overall पहले के बंदरगाहों के modernization पर जो दोर दिया जाता है वो काम होता है आपका सागर माला परियोजना की तहद जिसको 2015 में शुरू किया गया था एक और परियोजना है आपका जिसका नाम है उडान उडान की full form है उडे देश का आम नागरिक तो ये बेसिकली आपका उडान प्रोजेक्ट हुआ इस उडान प्रोजेक्ट को भी सरकार की और से तो उसके लिए सरकार ने उडान योजना की शुरुआत की थी जिसकी full form है उडे देश का आम नागरिक तो ये overall हमने कुछ प्रोजेक्ट की बात की जिनको सरकार की ओर से भारत में इंफ्रस्ट्रक्चर को डवलप करने के लिए विक्सित किया गया है अब यहाँ पर एक सव acquisition की आती है भूमी अधिगराइद करना और फिर उस भूमी पर पहले से जो लोग मौजूद थे उन लोगों के पुनरवास की ववस्था करना ये भारत में सबसे बड़े challenge के तौर पर सामने आता है तो land acquisition एक सबसे बड़ी समस्या है फिर सरकार के पास सीमित तंसाधन है और जो आपका private sector है वो भी बहुत ज़्यदा infrastructure पर investment नहीं कर पाता है ये भी बड़ी समस्या है इसके अलावा जटिल परियोजनाओं के लिए जो आपको तकनीक की ज़रुत होती है जिस तरह की skill की आपको ज़रुत होती है वो skill भी आपको भारत में ज़्यादा देखने को नहीं और इन प्रयासों का एक पहलू ये भी है कि आप भारत में आपको एक प्रोजेक्ट शुरू करने के लिए या फिर तमाम clearance के आपको ज़रुत होती है उन clearance को एक ही window, single window clearance system के शुरुआत जो है वो सरकार की ओर से की गई है लेकिन अब भी भी बहुत सारे project ऐसे हैं जहाँ प पहलू हो सकते हैं कि समुदाय का विरोध अच्छा है या खराब है अगर आपके समुदाय पर प्रभाव पड़ेगा तो जाहिर तोर पर आप विरोध करेंगे ही लेकिन कई बार ये समुदाय का विरोध जो है इस विरोध की वज़े से भारत का infrastructure development नहीं हो पाता है तो एक भारत में आकर के काम नहीं करना चाहती है क्योंकि उनको विश्वास ही नहीं होता है कि अगर हम भारत में अनुबंद करेंगी तो कोई उस अनुबंद को पूरा करेगा भी या नहीं करेगा ये भी बड़ी समस्या है फिर सरकारी भुकतान में रुकावट और भविश्य के निवेश प्रभावित होते हैं, जैसे आप सरकार का कोई प्रोजेक्ट करते हैं, सरकार का कोई प्रोजेक्ट का कॉंट्राक्ट लेते हैं, तो उस कॉंट्राक्ट में सबसे पहले तो आपको अलग अलग तरे के जियो फिजिकल फीचर्स देखने को मिलते हैं कहीं पर समतल जमीन है कहीं पर आपको पठार मिलेंगे कहीं पर आपको पहाड मिलेंगे कहीं पर आपको रितिला मैदान मिलेगा तो यह अलग अलग जो पूरा बहुगलिक स्ट्रक्चर जो आपको मिलेगा य वहाँ पर आप जो है प्रोजेक्ट नहीं लगा सकते हैं इसके अलावा जहाँ पर नदिया हैं जो आपके कोस्टल एरियाज हैं ये जो तमाम आपके जियो फिजिकल फीचर्स हैं ये भारत में इंफरस्ट्रक्टर डेवलप्मेंट के लिए बड़ा चालेंज पैदा करते हैं जटील इंजिनिरिंग समस्थे हैं उत्पन्न होती हैं माली जै आपको पहाड़ों पर कोई प्रोजेक्ट लाट लगाना है तो अब पहाड़ों पर किसी प्रोजेक्ट सबसे पहले तो वहाँ पर क्लीरेंस लेना भी बहुत मुश्किल होता है और उसके बाद एगर आपको पूरा भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पहाडों की रक्षा करना, प्राकरती की रक्षा करना भी हमारी ही जिम्मेदारी है, यह चीज भारत के साथ आपको देखने को मिलती है, कई बार प्राकरतिक आपदाएं भी भारत में प्रोजेट्स को नुकसान पहुचा देती हैं, कई यह सिच्वेशन भी आपको भारत में देखने को मिलती हैं, फिर एक समस्या आती है भरष्टाचार की, रेट टेपिजम की भी एक समस्या यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, कि अगर आपको भारत में प्रोजेट्स की शुरुवात करनी है, तो आपको पहले सरकारी समस्या के तोर पर सामने आता है, फिर एक समस्या भारत में डिजिटल डिवाइड को ले करके है, डिजिटल इंफरस्ट्रक्चर को ले करके है, जब आप भारत में बात करते हैं, तो भारत में आपको बहुत सारे भारत मिलते हैं, भारत में आपको एक शेहरी भारत में मिलत एक तो ये भारत हो गया फिर आपका जेंडर के अधार पर भारत में डिविजिन आपको देखने को मिलता है एक बेसिकली भारत में एक तरफ आपको पुरुश देखने को मिलते हैं पुरुशों के पास कंपेरिटिव़ी अगर आप देखें तो डिजिटल में division देखने को मिलता है और इस पूरी division में एक तरफ वो लोग हैं जिनके पास अंसाधर मौजूद है और एक तरफ वो लोग हैं जिनके पास अंसाधर मौजूद नहीं है तो यह overall यहाँ पर हमने कुछ challenges की बात की जो challenges आपको भारत में देखने को मिल जाते हैं अब यहाँ पर अपनी वीडियो को समाब करते हैं और आपके लिए एक सवाल जो है प्रिलिम्स का मौजूद है जिसका जवाब आपको comment box में देना है तो सवाल आप देखें आज का हमारा सवाल है कि भारत में infrastructure चक्चर development की प्रमुख चुनोतियां कौन-कौन ती हैं तो हमारे जो option है option a भूमी अधिग्रहन और वित्य समस्या है option b राजनितिक और तियामक जोखिम option c भागौलिक और मौसम संबंधी चुनोतियां हमें बताना है कि इन इसे कौन सा है और कौन सा नहीं है तो हमें इन कूटो का स्तमाल करना है कोड यहाँ पर आपके सामने है option a है केवल एक और दो option b है केवल दो और तीन option d है केवल एक और तीन या फिर option d उपरोगत सभी तो इसका सही जवाब आपको comment box में बताना है मुझे अमीद है कि इस वीडियो में हमने जितने भी important points पर discussion किया है वो points आपको समझ में आए होंगी और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like करना share करना बिलकुल मत भूलिएगा और अगर content पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों को भी इस वीडियो अपने एक्जाम की तयारी को और बहतर करने के लिए हमारे चैनल को like, share और subscribe करना न भूले